किसान साथियों, नींबू की समस्या पर मैंने पहले भी अभी अभी दो वीडियो दिखाई हैं जिनको लगभग एक महीना हुआ होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रश्न मेरे पास आते हैं वो नींबू से संबंधित ही आते हैं। उनमें दो प्रकार के प्रश्न होते हैं। एक होते हैं जिन भाइयों ने घर में एक दो तीन पेड़ लगा रखे हैं, एक तो उनके आते हैं। उसमें क्या प्रश्न होते हैं कि मेरा जो है ना, मेरी टहनी सूख रही है, या मेरे पौधा पाँच छः साल का हो गया उसमें फल नहीं आ रहे हैं, और तीसरा होता है कि उसमें फल आते हैं और झड़ जाते हैं। आज इस वीडियो में मैं इन तीनों बातों की चर्चा करूंगा और इनके उत्तर भी दूंगा। जो मुझे नींबू में लगी है, मेरे पास पैंतालीस पेड़ हैं, लेकिन सभी पेड़ एक जैसे नहीं हैं। इस पेड़ को देखिए, इसमें कई बार पत्ते आए हैं और बीच में इसने मुझे बहुत प्रॉब्लम की है। मैंने अभी कुछ दिन पहले इसमें जो टहनियाँ थी सूखी हुई, जैसे मैं आपको उदाहरण के स्वरूप में दिखाता हूँ। इस समय ये ये देखिए, ये वाली टहनी, ये टहनी देखिए, ये थोड़ी सी है। ये यहाँ पर जो मैंने बताया था कि थ्रिप्स आ गया था और थ्रिप्स ने ये सारी खा ली थी, लेकिन जब मैंने कंट्रोल किया उसको तो ये देखिए नई पत्तियाँ कितनी अच्छी निकल रही, इनमें कोई भी बीमारी नहीं है। अगर आप इस पौधे को देखो तो पौधा स्वस्थ है और ये अपनी उतनी बढ़वार पर चल रहा है जितना होना चाहिए। पिछले साल ये पौधे बहुत अच्छे नहीं चले थे, चूँकि मैंने इनमें केवल जैविक करने की कोशिश की थी और मुझे पौधों पर झटका से निकालना बहुत मुश्किल हो गया था। हो सकता है मेरी ज़मीन थोड़ी कम है, चूँकि अभी कार्बन जो है ना इसकी पॉइंट फोर भी नहीं पहुंची है, जबकि मैंने खाद वगैरह बहुत दिया है। अब मैं बताता हूं कि सबसे अधिक प्रॉब्लम नींबू में क्या आती है। पहली आती है कि ये टहनियाँ क्यों सूखती हैं। ये ऊपर से कोई बीमारी नहीं होती, एक तो टहनी सूखेगी, आपकी थ्रिप्स आएगी या वो सुंडी आएगी जो ऊपर से इन कोमल पत्तियों को खा लेती है, और जब पत्तियां खा लेती है बिल्कुल जो है ना, तो वो टहनी वहाँ पर सूखने लगती है, चूँकि पत्तियां नई नहीं होती, उसे भोजन नहीं बन पाता और वो टहनी सूखने लगती है। दूसरा कारण ये होता है कि अधिकतर मैंने लोगों को देखा है, आप ध्यान से देखो तो मेरा यहाँ पर थोड़ा सा ऊंचा है। अभी मैंने क्या किया है, इसमें दो दिन पहले पानी दिया है और मैंने अपने बेटे को बताया है कि इसको तने से लेकर इसकी कैनोपी तक, अब ये इतना कम से कम छः इंच ऊंचा कर दो इसको, और जो पानी आएगा उसके लिए यहाँ पे नाली बनवाओ ताकि पानी यहाँ पर रहे और पानी अंदर न जाए, इन जड़ों को केवल नमी मिले और तने से दूर रहे। अगर हम इसके पौधे के तने के पास पानी देते हैं और खुदा ना खास्ता वो पानी ज़्यादा हो गया, अधिकतर घरों में और जो लोग जो दो तीन पेड़ करते हैं, किचन गार्डनिंग कहते हैं, जैसे ड्रम में लगा देते हैं, तो तने में पानी जाना स्वाभाविक है और उससे पौधे में फंगस उत्पन्न होती है और फंगस के कारण जो है ना ये आपकी टहनियाँ सूखना शुरू होती हैं और पौधा पीला पड़ना शुरू होता है। जब पौधा पीला पड़ेगा तो उसके पत्ते गिरने शुरू हो जाते हैं। ये हुई दूसरी बात। जो तीसरी बात है कि मेरे उसमें फल नहीं आए हैं, या चौथी बात जो कि मेरे जो फल आते हैं वो गिर जाते हैं, उन दोनों का एक ही कारण है। जब भी मैं उनसे पूछता हूं कि मुझे ये बताइए कि आपने उनमें खाद क्या डाला है, तो वो बड़े उससे बताते हैं शौक से कि हमने उसमें गोबर की खाद डाली है। गोबर की खाद कैसी डाली है, कितनी डाली है, कितना बड़ा पौधा है, कहाँ डाली है, ये बातें मैं कई बार बता चुका हूँ। गोबर की खाद आपको यहाँ पर डालनी चाहिए और गोबर की खाद में कम से कम या तो आप माइक्रो न्यूट्रिएंट मिलाइए बाज़ार से ख़रीद कर, या बाज़ार से बोन मील लाइए। और गोबर की खाद एक वर्ष के पौधे में कम से कम दस किलो खाद डालनी चाहिए, या वर्मी कंपोस्ट कम से कम दो से तीन किलो डालना चाहिए। दो साल के पौधे में चार से पाँच किलो डालना चाहिए। अगर आप इसमें बोन मील मिलाते हैं तो एक वर्ष के पौधे में कम से कम आप जो है ना उसको कम कर दीजिए, वर्मी कंपोस्ट को, उसको दो किलो कर दीजिए और एक किलो बोन मील डालिए। बोन मील आपके सभी माइक्रो न्यूट्रिएंट की पूर्ति करेगा, लेकिन उसमें उसको संपूर्ण तत्व चाहिए। आपने गोबर की खाद से न तो उसकी पूरी नाइट्रोजन का पूर्ति होती है, न फॉस्फेट की पूर्ति होती है और न उसके पोटास की पूर्ति होती है। और जो फॉस्फोरस की कमी के कारण और माइक्रो न्यूट्रिएंट के कारण जो है ना आपके अगर फूल आ भी गए और जो छोटे फल बन भी गए तो वो गिरने शुरू हो जाते हैं। वे दो ही अवस्था में गिरते हैं, या तो बहुत सूखा हो या उसमें न्यूट्रिएंट्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी हो। तो जब भी आप खाद लगाएं, खाद कैनोपी के पास लगाएं और खाद लगाने का समय जो होता है आपको ये सीखना चाहिए कि आपको कौन सी फसल लेनी है। अगर आप गर्मियों की फसल ले रहे हैं तो खाद सितंबर के एंड में या अक्टूबर में लगाइए। अगर आपकी बरसात की फसल ले रहे हैं तो आपको फरवरी में खाद लगाना चाहिए या बल्कि जनवरी के एंड में लगाना चाहिए। और अगर आप सर्दियों की फसल ले रहे हैं तो आपको जुलाई अगस्त में खाद अवश्य लगाना चाहिए। लेकिन अगर एक खाद अच्छा लगा दिया तो ये दो फसल का भी काम कर जाता है। उसके बाद अगर मान लीजिए आपकी इसमें कमी आ गई, हमने पानी दिया, मैंने क्या किया इसमें पानी दिया और पानी देने के बाद में इतनी बरसात हुई पंद्रह दिन तक कि मेरे पौधे जो है ना स्ट्रेस में आ गए, ऐसे पीले पड़ गए और मुझे लगा कि ये पौधे तो गए। तो मैंने पहला काम क्या किया कि जो इनमें मल्चिंग थी मैंने मल्चिंग हटवा दी।
उसको थोड़ी धूप लगाई, घास वास साफ कराया और मैंने सी ओ सी का जो तीन ग्राम प्रति लीटर है, जो घर वाले हैं वो सी ओ सी तीन ग्राम प्रति लीटर या चार ग्राम भी डाल सकते हैं, पाँच ग्राम भी डाल सकते हैं उसको। और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन जो एक ग्राम प्रति दस लीटर, छः ग्राम की पुड़िया आती है, तो उसे साठ लीटर में मिलाए। नहीं तो अगर आपको केवल एक पौधा है तो उसे आधा ग्राम ही डालें। और अपने पौधे में जड़ से के पास कम से कम दो लीटर पानी डालिए और थोड़ा उसके बाहर भी डालिए ताकि वो सभी जड़ों पर चली जाए। ये बहुत अच्छा फंगिसाइड है। अगर आपको फिर भी थोड़ी नहीं होती तो इसको पंद्रह दिन बाद आप रिपीट कर सकते हैं। उसके बाद आप एक डेढ़ महीने बाद एक उसमें और कर दीजिए, एक जो आ, आता है इंसेक्टिसाइड आता है क्लोरोपाइरोफास पचास परसेंट वाला, एक एम एल पर लीटर लीजिए और बवस्टीन दो ग्राम, ये दूसरा फंगिसाइड है। अगर थोड़ी बहुत ही कमी रह गई तो हम इससे कर लेंगे। अगर उन दोनों को मिलाकर एक एम एल प्रति लीटर क्लोरोपाइरोफास और दो ग्राम प्रति लीटर मिलाकर बवस्टीन, इनकी ड्रिंचिंग कर दीजिए। ड्रिंचिंग में कितना पानी डालना है, ये जैसे ये मेरा पौधा है, इसमें मेरे को कम से कम दो लीटर चाहिए, तो वहाँ पर डालिए। और जितनी भी फंगस होती है वो मेन जड़ के पास अधिक होती है। बाहर आप थोड़ा कम डालते हैं, मैंने कम डलवाया है, बाहर भी ऐसा नहीं कि बाहर डलवाया, लेकिन अगर आपने जड़ में भी डलवा दिया जैसा मैंने एक वीडियो में बताया है, तो वहाँ से उसका पूरा सभी जड़ों में उसका असर चला जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे पत्तियाँ निकलनी शुरू हो जाएंगी। जब पत्तियाँ शुरू हो जाएंगी तो इफ्को का एक माइक्रोन्यूट्रेंट आता है, उसका नाम है ह्यूमेत्सु। दो एम एल पर लीटर लीजिए और उसका स्प्रे करिए, आपका पौधा स्वस्थ होगा और सभी चीज़ें होंगी। मुझे उम्मीद है कि मैंने इस वीडियो में सभी भाइयों के जितने भी मेरे पास ये तीन या चार तरह के प्रश्न थे उन सब का उत्तर दे दीजिए। ध्यान रखना है, तने के पास पानी नहीं लगना है, उससे दूर लगना है। दूसरी चीज़, खाद उचित मात्रा में आना है, केवल गोबर की खाद नहीं आती है, उसमें बोन मील मिलाइए या माइक्रोन्यूट्रेंट मिलाइए। तीसरी चीज़, अगर बारिश हो गई और बहुत अधिक आपको लगता है कि वहाँ पर पानी इकट्ठा हो गया, तो उसके बाद फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड का ज़रूर आप ड्रिंचिंग करिए। और चौथी चीज़ कि आप उसमें माइक्रोन्यूट्रेंट इतना अच्छा है, वो एक तरह से बायो है जो मैंने ह्यूमेत्सु बताया है। और अगर आप चाहते हैं कि ह्यूमेत्सु उसके एक महीने बाद उसमें एक सागरिका भी आता है, आप उसका भी स्प्रे कर सकते हैं, तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। अब देखिए मेरे पौधे फिर से रिवाइव हो गए। क्योंकि मुझे तो एक बार ऐसा लगा था कि मेरे इस बार दस पौधे कम से कम ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन सभी पौधे रिवाइव हो गए। Thanks to मेरे साथी जो है ना, नवेद शेख, बड़वानी के रहने वाले हैं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।